ध्यान के बारे में आज चारों तरफ बातें हो रही है, लेकिन ध्यान क्या है, ध्यान से हमको क्या होने वाला है, ये ध्यान का ही हम महत्व नहीं जानते, तब तक ध्यान करना सफल नहीं हो सकता। ध्यान सफल करने के लिए पहले ये जानना ज़रूरी होता है कि ध्यान क्यों किया जाता है, ध्यान से क्या होने वाला है। ये चीज़ें ध्यान करने से पहले हमको जानना बहुत ज़रूरी होता है, तभी हमारा ध्यान करने की सफलता की ओर जाएंगे। जब तक ये चीज़ें हम नहीं जानते ध्यान के बारे में, तब तक हमारा ध्यान कभी नियमित नहीं बन पाता। अगर ज़बरदस्ती से भी हम नियमित करने जाएंगे ध्यान को, तो ये ध्यान नियमित नहीं बनता, तब तक हमें सफलता नहीं मिलती, संभावना नहीं है सफलता मिलने की। सिर्फ ध्यान करने की परंपरा से ही ध्यान करोगे हम तो इसमें हमको आगे बढ़ने की संभावना नहीं रहेगी, क्योंकि ध्यान करने से, ध्यान लगाने से क्या होने वाला है, हमको क्या मिलने वाला है, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तब हमको ध्यान में लगनी लगेगी, इसके बिना ध्यान में लगनी नहीं लगेगी। ध्यान में लगनी लगेगी तभी हम गाढ़ ध्यान में जाएंगे। पहले उनका भावार्थ, ध्यान करने से हमको क्या मिलने वाला है, ये जानकर जो हम ध्यान करेंगे तो हमारे लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। जैसे कि एक मैं दृष्टांत देता हूँ इसके लिए, जैसे कि हमको रसोई बनानी है तो रसोई क्यों बनानी है? रसोई से, खुराक से हमारे शरीर में भूख मिटाने के लिए बनानी है और हमारे शरीर को टिकाने के लिए, हमारे शरीर को पोषण तत्वों मिलने के लिए ऐसी रसोई बनानी है। ये ज्ञान हमको होगा तभी हम रसोई ऐसी बनाएंगे कि शरीर में पूर्ते प्रमाण में पोषण तत्व भरपूर प्रमाण में मिल जावे। इसी तरीके से हम रसोई बनाने में हम सभी मरी मसाला लेकर रसोई बनाएंगे, तब ऐसी रसोई बनेगी तो ये हमारे शरीर के अंदर सभी तक प्रकार के पोषण तत्वों, बैक्टीरिया, सभी प्रकार के सीड़ों, ये सब हमको अच्छी तरह मिल सके और हमारा शरीर का विकास हो सके और हमारा शरीर निरोगी रह सके।
ये सब हमें मालूम होगा तब ही हम ऐसी रसोई बनाएंगे, नहीं तो, तो हम ऐसी रसोई नहीं बनाएंगे। सिर्फ पेट का खड्डा भरने के लिए रसोई बनानी है तो, तो ऐसी रसोई हम बना ही नहीं सकते हैं पोषण तत्वों वाली। ऐसा ही हम दूसरी बात कहता हूँ कि हमारे घर में साफ सफाई झाड़ू मारना है, लेकिन झाड़ू क्यों मारना है ये ज्ञान नहीं होगा तब तक अच्छी तरीके से साफ सफाई झाड़ू नहीं करेंगे। लेकिन हमको ये ज्ञान होगा कि साफ सफाई झाड़ू करने से घर में गंदगी इकट्ठी नहीं होगी, घर में करोड़िया का जाड़ा नहीं रहेगा, घर सुंदर दिखेगा, घर में गंदगी होगी तो नेगेटिव ऊर्जा का स्रोत बढ़ जाएगा और हमारी मुसीबतें नेगेटिव ऊर्जा बढ़ने से बढ़ती जाएगी। ये सब हमको ज्ञान होगा तो हम अच्छी तरह घर घर में झाड़ू मारेंगे, अच्छी तरह सफाई रखेंगे हर दिन, इसलिए कि घर में नेगेटिव ऊर्जा बढ़े नहीं, यही कारण से। बिल्कुल इसी ही तरीके से ध्यान करने का महत्व और लाभालाभ के बारे में हमको जानकारी होगी तो ही हम अच्छी तरह ध्यान और नियमित और सही तरीके से ध्यान में हम आगे अच्छी तरीके से बढ़ पाएंगे। और हमारे शरीर में से नेगेटिव ऊर्जा को नष्ट करके पॉजिटिव ऊर्जा ध्यान क्रिया से कर सकेंगे। ध्यान का असली लाभालाभ हमको मौजूद हो पाएंगे। हमको ध्यान क्रिया से शाश्वत सुख की प्राप्ति होती है। ये सब हमको ज्ञान होगा तो हम ध्यान करने में हमारी लगनी लगेगी। ध्यान अच्छी तरह हम करेंगे, ध्यान नियमित करेंगे और ध्यान गाढ़ ध्यान में हम चले जाएंगे। लेकिन ये सब ज्ञान होगा तो हमें लगनी लगेगी। ध्यान क्रिया से हमारा अवगुणों जो भी है वो भी गुणों में प्रकट होने लगेगा। ध्यान क्रिया से हमारा आत्मा का कल्याण होता है। ध्यान क्रिया से हमारी प्राण अपान की चेतना बढ़ने से हमारा मन धीरे धीरे एकाग्र की ओर जाकर निर्विचार होने लगता है। ये सब हमको मालूम होवे तभी हम अच्छी तरीके से ध्यान कर पाएंगे, तभी हमको ध्यान की लगनी लगेगी। इसके बिना ध्यान की लगनी नहीं लगने वाली है। निर्विचार होने लगता है और निर्विचार होने से ही हम समाधिस्थ बनने लगते हैं। तभी हम सूक्ष्म जगत की अदृश्य शक्तियों के बारे में अनुभूति होने लगेगी। इतनी जानकारी हम मानवों को ध्यान के बारे में होगी तो हमारा ध्यान नियमित और सही तरीके से होने लगेगा। ध्यान क्रिया से हमारा शरीर निरोगी बनने लगता है। ये सभी जानकारी होने से ही हम ध्यान क्रिया में निरंतर आगे बढ़ने की लालसा जागती है।
और आगे हमारी तमन्ना जाएगी, तभी हम आगे बढ़ पाएंगे। लेकिन इस सभी प्रकार का ज्ञान हमको ध्यान करने से क्या होने वाला है, ध्यान करने से हमको क्या मिलने वाला है, ये सभी प्रकार का ज्ञान हमको होगा तो हम ध्यान में इतना मशगूल हो जाएंगे, ध्यान में इतनी लगनी हो जाएंगे, ध्यान में इतनी महत्वाकांक्षा हमारी बढ़ जाएगी कि वो लगनी महत्वाकांक्षा से ही हम गाढ़ ध्यान में चले जाएंगे। वो लगनी और महत्वाकांक्षा से ही हमारे शरीर के अंदर नेगेटिव ऊर्जा जो है वो पॉजिटिव ऊर्जा में ऊर्जा में पलटाव होने लगेगा। ध्यान करने से ही हमारे शरीर के अंदर, हमारे मन के अंदर जो अवगुणों है, काम, क्रोध, लोभ, मोह, माया, अहम, ये सब कम होते जाएंगे टकावारी में, और गुणों हमारी टकावारी में बढ़ता जाएगा। बस यही क्रिया है भक्ति में, ध्यान में, प्राणायाम में कि भाई हमारा अवगुणों की टकावारी जो ज़्यादा है उसको कम करने की है, और गुणों की टकावारी कम है उसको ज़्यादा करने की है, बढ़ाने की है। यही ध्यान क्रिया से सभी हमको लाभो लाभ मिलता है, जानकारियाँ मिलती है, हमारी आत्मा का लक्ष्य चौरासी में से छुटकारा होता है। ये सभी ध्यान प्राणायाम क्रिया से ही होता है। इसको ही असल में भक्ति कहा जाता है, इसको ही निज पथ कहा जाता है, इसको ही राजमार्ग कहा जाता है।